चलो भई देख अपने क्या करता है लेकिन बलिन के क्यारेक्टर को सबसे ज्यादा पसंद किया गया Professor के बाद और ये इतना पॉपुलर चैरेक्टर बना की Netflix को इसके लिए अलग से show announce करना पणा लेकिन बलिन की ये story जिस point पर खत्म हुई है वहीँ है जबकि तरह से बलिन की इस series को treatment दिया गया है वहां अब मु इतना चेंज हो गया है और अपके टाइम में लोग अपने टीवी और मोबाइल स्क्रीन पर काफी ज्यादा टॉक्सिसिटी देखना पसंद करते हैं और इसका एक्जाम्पल हमने एनिमल मूवी में देखा है और यही टॉक्सिसिटी हमने बलिन के कैरेक्टर में भी देखी है म मनी हाइस्ट सीरीज में लेकिन वो चीज क्रियेटर ने बलिन की सीरीज में गायब कर दी और वो वाला बलिन हमें पूरी सीरीज में कहीं दिखाई नहीं दिया अब मनी हाइस्ट सीरीज में काफी सारे कैरेक्टर थे तो इस वजए से बलिन को वहां कम स्क्रीन टाइम मिला और हमें भी बलिन को समझने में काफी टाइम लगा था कि ये किस तरह का behavior रखता है अब जब public demand पर इस character को अपनी series मिली तो भी हम इसका inconsistent behavior देखते हैं बलिन को जब हमने देखा था तो उसमें हमें यही देखने को मिला था कि वो लड़कियों के लिए बहुत rude behavior रखता था लेकिन यहां हम बिल्कुल उल्टा देखते हैं कि बलिन पूरी series में उस लड़की में interested है जो कि बलिन में बिल्कुल भी interested नहीं है मतलब लड़की के पीछे पढ़ना कोई बुरी बात नहीं है क्योंकि हमें पता था बलिन रंगीले टाइप का था अब यहां बात यह है कि पहले तो money heist में अकरू टाइप का बलिन को दिखाया था और इस series में हमें यह दिखा दिया कि लड़की के पीछे भागते रहो अब जब हमें बलिन का ट्रेलर देखने को मिला था तो हमें लगा कि इस series में हमें कोई तगड़ी हैस देखने को मिलेगी मतलब पुरे 44 मिलियन डॉलर की चोरी होगी तो कुछ मजेदार ही निकल कर आएगा लेकिन भाई हम तो बिलकुल ही बोर हो गए इन 8 एपिसोड में और हैस तो छोड़ो यहां बलिन का पूरा ध्यान ही लड़की पर ही था उधर इसके उल्टा मनी हाइस्ट में हमें बलिन का लीदर वाला शांदार कैरेक्टर देखने को मिला था जिसमें वो अपने काम मतलब चोरी के लिए पूरा फोकस रखता है साथ ही उसमें जो हाइस्ट प्लान की गई थी वो कितनी स्ट्रॉंग लेवल पर थी जहां कहीं से भी कोई गलती की गुणजाईश नहीं रही थी साथ ही इस सीरीज की सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी इसके कैरेक्टर डेवलपमेंट अगर आप मनी हाइस्ट देखे तो इस सीरीज का हर छोटे से छोटे कैरेक्टर को भी तरीके से लिखा गया था बलिन में कैरेक्टर और उनकी बेक्स्टोरी को ठीक से डिवलप नहीं किया गया जब हमें पता चला कि बलिन की सीरीज आ रही है तो हमें उससे बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन थी यानि हमें इतनी high expectation थी कि हमें बलिन के आगे professor जैसा character भी फीका दिखने लगा था लेकिन यहां तो बलिन का ध्यान चोरी पर था ही नहीं और पूरी series में वो लर्की को पटाने की तरकीबे करता रहता है बलिन series देखने की एक छोटी सी उम्मीद ये भी थी कि शायद हमें professor का character भी देखने को मिल जाए professor तो छोड़ो हमें बलिन भी अपनी full form में नहीं दिखा भले इस series में professor का एक या दो मिनट का cameo भी होता लेकिन at least professor को लाना चाहिए था इससे ये पता चलता है कि creator के पास बलिन की backstory के ज्यादा hint नहीं थे और जो उन्होंने बनाया उससे हमें हद से ज्यादा बोरियत होने लगती है लेकिन ऐसा भी नहीं है बलिन series सभी को बोर ही लगी बलकि internet पर बैठे काफी लोगों को ये series पसंद ही आए है क्योंकि इस series में हमें सारे character relationship को explore करते दिखते हैं जहां इसका हर character अपनी personal relationship की problem से गुजरता हुआ दिखाई देता है जो बहुत हद तक relatable भी लगता है बाकी तो इस series को देखना आपके individual preference पर depend करता है लेकिन एक बात तो साफ है कि इसमें money heist जैसा चाम नहीं है और आप वो धून्दे भी नहीं तो इस छोटी सी update में इतना ही वीडियो पसंद आए तो चैनल को subscribe ज़रूर करे बाकी मिलते हैं आपसे cinema and popcorn की किसी और वीडियो में Till then, bye